नमस्कार, मैं हूं vaibhav nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन और मेरे YouTube का बहुत ही चर्चित कार्यक्रम राशियों का रियलिटी शो। मित्रों, आज हम लोग बात करने वाले हैं 14 अप्रैल के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे पंचांग की। विक्रम संवत 2075, मास चल रहा है वैशाख का, तिथि कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है और शनिवार का दिन है। नक्षत्र है उत्तरा भाद्रपद, योग है इंद्र और करण है वाणिज। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों को रुपए पैसे के लेन देन में आज सावधानी रखनी होगी। फंसा हुआ धन या कोई रुका हुआ धन प्राप्त हो जाए ऐसी स्थिति है और कहीं जल्दीबाजी में आपने निवेश कर दिया तो धन फंस भी सकता है, रुक भी सकता है, नुकसान भी हो सकता है। इस बात का भी आपको साथ में ध्यान रखना पड़ेगा। धनदा स्त्रोत का पाठ करें और मांसाहार के सेवन प्रयोग से आज आप दूर रहें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा है। वृषभ राशि, कार्यक्षेत्र में उथल पुथल, स्थानांतरण और विभाग में कुछ आपके खिलाफ साजिश षड्यंत्र की स्थिति बन रही है, इससे आपको थोड़ा सचेत रहना होगा। भगवान हनुमान की पूजा आराधना आप करें और किसी भी तरीके के अफवाह पर आप ध्यान न दें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों को आज स्वास्थ्य सुख मिलेगा। परिवार में वाद विवाद और तनाव की स्थिति बनती दिखाई देती है। आज की दिनचर्या में हनुमान जी की पूजा आराधना के साथ साथ महादेव शिव की पूजा आराधना करना, शिव जी का अभिषेक करना, आपको जल से अभिषेक करना आपको बहुत अच्छा लाभ दे सकता है। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों को पुराने समय में जो भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं या आर्थिक समस्याएं चल रही थी, आज उनसे आपको मुक्ति मिलेगी। भगवान विष्णु की पूजा आराधना आज आपको जरूर करना चाहिए। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, आपके लिए आज का दिन बहुत ही लाभकारी हो सकता है। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए, नौकरी पेशा लोगों के लिए कार्यस्थल में आज बहुत अच्छे योग बन सकते हैं। व्यापारी वर्ग को आगे बढ़ने का बहुत अच्छा एक कोई अवसर प्राप्त हो, ऐसी स्थिति बनती दिखाई देती है। श्री सूक्त का पाठ करना आपके लिए बहुत ही चमत्कारी प्रभाव देने वाला आज रहेगा। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए, खासतौर पर नौकरी पेशा लोगों के लिए, जो लोग अपनी नौकरी में बदलाव चाहते थे, परिवर्तन चाहते थे, आज उनको बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। व्यापारी वर्ग को कुछ नई प्लानिंग आप करके अपने कार्य क्षेत्र का विस्तार करना चाहते थे, उसमें भी आपको बहुत अच्छा लाभ मिले, ऐसी स्थितियां आपके लिए बनती हैं। आपको श्री सूक्त का पाठ करना, लक्ष्मी जी को कच्चे दूध का भोग लगाना आज बहुत अच्छा फायदा देगा। किसी की निंदा करने से आपको बचना होगा।
तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए जिनका स्वास्थ्य बहुत समय से परेशान चल रहे थे, स्वास्थ्य को लेकर के रोग की स्थिति थी, आज रोग से मुक्ति के योग आपके लिए बनते हैं। साथ ही साथ कार्यस्थल में, परिवार में हर जगह आपका मान सम्मान बढ़े, आपकी बात सुनी जाए, लोग आपको स्नेह करें, आपको कोई उपहार मिले परिवार की तरफ से, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए और किसी को रुपए पैसे आप उधार न दें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों को आज अपने पिता की तरफ से आपको बहुत अच्छा सहयोग मिलेगा और कुछ शायद आपके पिताजी आर्थिक सहायता भी आपके व्यापार के लिए करें, कुछ रुपए पैसे आपको इन्वेस्टमेंट के लिए दें, उसको आपको समझबूझ से इन्वेस्ट करना चाहिए। आज आप प्रयास करें तो आपका रुका हुआ कोई बड़ा काम भी बन सकता है। ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करना आपके लिए लाभकारी होगा। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों को शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में विद्यार्थी वर्ग को सफलता मिलेगी। साथ ही साथ व्यापारी वर्ग को कुछ कठिनाई आ सकती है। सरकारी पक्ष से आपके काम में कुछ बाधा आए, ऐसी स्थिति दिखती है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए ओम दुम दुर्गायै नमः या फिर दुर्गा चालीसा का पाठ आपको जरूर आज करना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों को आज प्रयास करना है कि आप कोई भी यात्रा न करें। यात्रा की दृष्टि से आज का दिन अच्छा नहीं है और यात्रा में कष्ट की स्थिति दिखाई देती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए बजरंग बाण का पाठ आपके लिए भी बहुत ही लाभकारी होगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज बिना मतलब की भागदौड़, बिना मतलब का तनाव, चिंता, टेंशन आपके ऊपर आ सकता है। अगर आज आपका कोई काम रुक रहा हो या पुराने समय से किसी काम से आपको बहुत उम्मीद थी और वो काम नहीं बन रहा था, आज आप पूरे आत्मविश्वास में, पूरे कॉन्फिडेंस में उस काम के लिए जो लोग जिम्मेदार अधिकारी हैं उनसे बात करें तो आपका कोई एक काम तो आज बनता दिखाई देता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान श्री राम की पूजा आराधना करें, राम रक्षा स्त्रोत का पाठ करें, आपका कल्याण होगा। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आपके प्रयास से आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, सामाजिक मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी, वाहन सुख प्राप्ति के योग आपके लिए बन रहे हैं। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान गणेश की पूजा आराधना आपको जरूर करनी चाहिए। तो मित्रों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना कि ग्रह नक्षत्र की परिस्थितियां क्या कहती हैं, दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा, बहुत सारे दर्शकों ने ये जानना चाहा है कि शरीर में आलस बहुत रहती है, आ, काम करने का मन नहीं करता, क्या किया जाए, कंसंट्रेशन नहीं बनता, आलस बहुत होती है, तो इसके लिए क्या ज्योतिषीय उपाय हो सकता है? तो भैया, हमारे शास्त्रों में उपाय तो हर चीज का है, अगर समस्या है तो समाधान भी है। रामचरितमानस के बारे में मैं अक्सर चर्चा करता हूं और रामचरितमानस की हर एक चौपाई, हर एक दोहा अपने आप में रामबाण है, जिसका कोई काट नहीं है। और उसको अगर किसी ने सही तरीके से प्रयोग किया तो वो अपने एम को पाने में, जिस लक्ष्य के लिए आप उस मंत्र का, चौपाई का जाप और प्रयोग कर रहे हैं, वो लक्ष्य आप निश्चित ही प्राप्त करेंगे। तो आज मैं आपको बताऊंगा आलस्य से मुक्ति पाने के लिए मानस की, यानी रामचरितमानस की एक बहुत ही चमत्कारी, बहुत ही कल्याणकारी लाइन, इस पंक्ति का प्रयोग करके, इस दोहे का प्रयोग करके आप अपने जीवन में नवीन ऊर्जा का अनुभव करेंगे। शरीर में एक नया जोश आ जाता है इस दोहे का जाप करने के बाद। ये दोहा इस प्रकार है: हनुमान तेहि परसा कर पुनि कीन प्रणाम, राम काज कीन्हे बिनु मोहि कहाँ विश्राम। एक बार फिर से सुन लीजिए, हनुमान तेहि परसा कर पुनि कीन्ह प्रणाम, राम काज कीन्हे बिना बिनु मोहि कहाँ विश्राम। तो इस दोहे का कोई भी व्यक्ति अगर आ, कुछ समय तक लगातार जाप करे तो हनुमान जी की ऐसी प्रेरणा, ऐसा इंस्पिरेशन उस व्यक्ति को मिलता है कि फिर वो व्यक्ति जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त किए बगैर फिर रह नहीं सकता। फिर कोई भी आलस तो बहुत छोटी चीज़ है, कोई भी बहाना आपके जीवन में प्रगति पथ में फिर बीच में आड़े नहीं आएगा, आपको रोक नहीं पाएगा, आपको आपके लक्ष्य से, आपके टारगेट, आपके एम से फिर कोई चीज़ें आपको फिर डिगा नहीं पाएंगी, विमुख नहीं कर पाएंगी। ये मेरा चैलेंज है। हनुमान जी की तरह आपका भी ध्येय जो है वो बन जाएगा कि अब तो मुझे राम काज किए बिना विश्राम करना ही नहीं है, मुझे उसके बिना आराम लेना ही नहीं है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये प्रेरक पंक्तियां, इस तरीके के प्रेरक विचार, शास्त्रीय जानकारियां, लाभकारी उपाय, टोटके, ये जो आपको मेरे चैनल से मिलते हैं, आप लोग निश्चित ही इसका लाभ उठाते होंगे। बहुत सारे रिस्पॉन्स आते हैं, बहुत लोगों को लाभ मिल रहा है। ईश्वर की यही कामना है, यही प्रार्थना है, ईश्वर चाहते हैं कि हम लोग आपका मार्गदर्शन करते रहें, उनका आशीर्वाद हमारे ऊपर बना रहे। तो बस इसी तरीके से हम अपना प्रयास कर रहे हैं, आप इसका लाभ लेते जाइए। आप सभी से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। जय श्री राम, जय हनुमान।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम, आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma ji.
काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और वास्तुशास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhav nath sharma ji के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।